वेलो गाईज क्या हाल है आप सब के आपका स्वागत है को नए व्लोग में तो मेरा नाम हरों ठाप और तो अज कब लोग स्टाट करते हैं अपने मार्केट से ही फिर हम निकल लिए बस के अंदर पहट चलते चलते में हैं हमारे श्रीबा के वेरी डेंटल कोलीच पिर हम पोच गए अपने कोलीच के पास ही कुछ मिनुट के रश्ते पर ही यह के मतलब यहां पर जादे दूली रहती है कि हमारे गुलीज की रष्टे के पास तो मतलब बेकारी लगता है कभी के बाग तो मन करता है कि आए ना लेकिन मतलब यहां पर ऐसा है कि दूल च्पिटल बढ़ते हैं फिर हम आ लिए घर की तरफ मतलब कोलीज में हमने करवाई थे किलेक्षर लिया फिर आ गए फिर यह रहा बस की किलिप में मैं पूम ब्रेंग खेल रहा था बूम ब्रेंग के बाद हम पोच गए बजार अपने पुल की साइट मतलब देख लो आप भी कि रहे हमारे मार्केट मार्केट में देखो कितनी बीड रहती है यह देखो बिल्कुल मतलब भरा रहता है जागे ने रहती फिर में चला गया जिम जिम में मैंने की आज बैक के एक साही सारी गर पर आने के बाद मैंने किये प्रेज अपने लॉंग कोट पर तो यह लॉंग कोट मतलब इस पर जादे तर रूवे चड़ चुके थे तो मतलब चाची जी बोली कि यह प्रेज से ठीक हो जाएंगे तो मैंने करी प्रेज करने के बाद मेरा मेरा लॉंग कोट यह मैंने पेंट भी करवाया था मतलब रंग चड़वाया था ब्लेक कलर का तो यह थोड़ा वो गया सुकोड़ गया तो फिर हम चलेगे दोस्तों के मेरा पर दोस्त मज़े ले रहे थे मेर से विलोगिंग के लिए तो यह कहने लगे कि यह तुमारा मतलब जो वो है ठेला वो फ्यमस करवाना चाहता है फिर हमने कहीं चाओमीन फिर आगे दूसरे दोस्तों से भी मिले तो आज हम कुछ दो हफते बाद मिले दोस्तों से तो जाले सबको एक साथ फिर हमने खाये पकोड़ी पकोड़ी अच्छी बनी थी पकोड़ी खाने के बाद दोस्त कुछ कह रहा था यह रही पकोड़ी आपके सामने यह अच्छी लगी थी तो गरम गरम थी फिर हमने दूसरी भी दूसरे रहता हुए दोस्त फिर घर पर आकर मै अपना फेवरेट स्पाइडर मैन फिर मैं एडिट करने के बाद सो गया घर पर बाई गुड नाइट टेक केर